उस दिन लोगों ने सही सही खून की कीमत पहचानी थी, जिस दिन सुभाष ने बर्मा में मांगी उनसे कुर्बानी थी। बोले स्वतंत्रता की खातिर बलिदान तुम्हें करना होगा, तुम बहुत जी चुके इस जग में, आगे तुमको मरना होगा। वह खून कहो किस मतलब का, जिसमें उबाल का नाम नहीं, वह खून नहीं वह पानी है, आ सके देश के काम।
दोस्तों, आप बहुत ही सरल तरीके से संविधान आप पढ़ रहे हैं। आप यहाँ देख रहे हैं, मैंने एक ट्रिक के माध्यम से आपको सरल तरीके से चीज़ों को समझाने की कोशिश की है। ये सरल दरअसल ये ट्रिक है, ये सरल आपको ये डिनोट कर रहा है। सा से आप पढ़ेंगे भारत की संसद, रा से आप पढ़ेंगे राज्यसभा और ला से आप पढ़ेंगे लोकसभा। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा संविधान कुछ अनुच्छेद और अनुसूचियों में विभाजित है। लगभग साढ़े चार सौ से ज़्यादा हमारे संविधान में अनुच्छेद है। जो अनुच्छेद मैंने इधर लिखे हुए हैं, भारत के संविधान के अनुच्छेद 79 या उन्यासी में आपको संसद का वर्णन मिलेगा या उसमें लगा लिखा रहेगा कि भारत के संविधान में एक संसद होगी जिसमें उसकी दो शाखाएं, एक राज्यसभा और एक लोकसभा होगी। तो आर्टिकल 19 में केवल संसद का वर्णन किया गया है और आर्टिकल 80 में केवल राज्यसभा का वर्णन किया है। जैसा कि आप जानते हैं, राज्यसभा वरिष्ठ सदन कहलाता है, उच्च सदन कहलाता है और लोकसभा हमारा निम्न सदन कहलाता है या उसको छोटा सदन बोला जाता है। और इसके बाद हम आगे राज्यसभा लोकसभा पर विशेष चर्चा करेंगे। आज केवल मेरा बताने का उद्देश्य सरल तरीके से आपको ये बताना था कि ये जो सरल है, सरल से आप याद कर लीजिएगा, सा से संसद, राज से राज्यसभा, ला से लोकसभा। और इसके बाद हम संविधान दरअसल हम पढ़ रहे हैं 1773 से 1947 के बीच का संसद के बीच में जो संविधान निर्माण की जो प्रक्रिया हुई उसके आगे की कहानी। तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है एक बार पुनः हमारे YouTube channel career vision kareli पर। मैं ईश्वर आपके साथ संविधान की विशेष सीरीज लेकर हाजिर हूँ। जैसा कि आप सबको पता है, मेरा पहले पहले लेक्चर में मैंने 1773 से 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट मैंने आपको पढ़ा दिया था और कुछ दो से तीन बातें मैंने आपको रेगुलेटिंग एक्ट में पढ़ाई थी कि ये रेगुलेटिंग एक्ट ब्रिटिश संसद के द्वारा पारित होने वाला बहुत महत्वपूर्ण एक्ट था, जिसमें दो से तीन चार बातें मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताई हुई थी। एक सबसे महत्वपूर्ण बात ये थी कि जो ब्रिटिश गवर्नर या ब्रिटिश जो प्रांत थे, भारत भारत में जो ब्रिटिश प्रांत थे, एक हमारा बॉम्बे प्रेसिडेंसी था, एक हमारा मद्रास प्रेसिडेंस था और एक जो सबसे उभरता हुआ प्रेसिडेंस था जिसको हम बोलते थे बंगाल प्रेसिडेंसी, सबसे उभरती हुई प्रेसिडेंसी था। और एक हमारा जो सेंट्रल प्रोविंस बवार बरार या जिसको हम बोलते थे, इन तीनों चारों प्रेसिडेंसियों को इस एक्ट के माध्यम से मर्ज कर दिया गया था। और इन सारे ही प्रेसिडेंसियों का जो कार्यभार था वो एक गवर्नर जनरल के हाथों में सौंप दिया था और ये गवर्नर जनरल 1773 के एक्ट में बना था। और मैंने पिछली कक्षा में ये बता दिया था कि लॉर्ड वारेन हेस्टिंग जो थे वो पहले भारत के गवर्नर जनरल नियुक्त किए गए थे उस समय पर। और 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट की एक महत्वपूर्ण विशेषता ये भी रही थी कि इसी समय कलकत्ता उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी, जो भारत में स्थापित होने वाला पहला न्यायालय था। और इसी न्यायालय में जो इसके न्यायाधीश बने थे वो लॉर्ड एलिजा एम्पे थे, जो न्यायाधीश का काम कर रहे थे। इनकी 3 सदस्यीय कार्यभार समिति थी जिसमें 2 और न्यायाधीश इनके काम कर रहे थे। इसी सीरीज को मैं आगे बढ़ाऊंगा और मैं आपको ये बता दूं कि 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के बाद, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के बाद हमने ब्रिटिश संसद के माध्यम से 1781 का एक एक्ट पारित किया, जिसको हमने बोला act of settlement. Act of settlement जब ब्रिटिश संसद ने पास किया तो इस एक्ट का सबसे प्रमुख उद्देश्य यही था कि 1773 की जो कमियां थीं उनको, उन कमियों को दूर करने के लिए ये वाले एक्ट को पास किया गया। इसमें ज़्यादा पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है, इसमें केवल अभी तक क्वेश्चन यही पूछा गया है कि ये एक्ट कब आया है। 1773 बहुत महत्वपूर्ण एक्ट था, जो मैंने आपको पहले से इसका डिस्क्रिप्शन बता दिया था। इसके बाद 1781 का एक्ट, एक्ट ऑफ सेटलमेंट, इतना आप याद करके चलिए, चूँकि हम मेंस में पढ़ेंगे तो उसके अंदर की चीज़ें पढ़ेंगे। हम केवल अभी मॉक टेस्ट तैयार कर रहे हैं, तो मॉक टेस्ट के लिए केवल ये महत्वपूर्ण है कि 1773 के बाद कौन सा एक्ट आया, तो 1781 का एक्ट ऑफ सेटलमेंट आया। तो हम इसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आगे चलते हैं। दरअसल मैं आपको ये पढ़ा रहा था कि 1773 का मैंने रेगुलेटिंग एक्ट पढ़ा दिया, 1781 का एक्ट ऑफ सेटलमेंट पढ़ा दिया। अब दरअसल हम 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट पढ़ने जा रहे हैं। पिट्स इंडिया एक्ट बहुत ही महत्वपूर्ण एक्टों में से एक रहा है। पिट्स इंडिया एक्ट में महत्वपूर्ण बातें ये रही थीं कि ये जो पिट्स इंडिया एक्ट रहा था ये दो भागों में उन्होंने विभाजित कर दिया था। कैसे कर दिया था कि जो कंपनी थी, कंपनी के जो राजनीतिक मामले थे और एक थे कंपनी के वाणिज्यिक मामले, ये दोनों मामलों को उन्होंने अलग-अलग कर दिया था। राजनीतिक मामले अलग कर दिए थे, वाणिज्यिक मामले अलग कर दिए थे। एक तो मुख्य विशेषता इसमें ये रही थी। सेकंड इसमें मुख्य विशेषता ये रही थी कि इसमें, इसमें क्या हुआ था, इस वाले एक्ट में board of control, control, board of controller, board of controller नियुक्त किया गया, बोर्ड ऑफ कंट्रोलर नियुक्त किया गया जो कार्यकारी बोर्ड का प्रमुख होता था। ये इसकी मुख्य विशेषता रही थी। इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन यही आया है कि बोर्ड ऑफ कंट्रोलर की नियुक्ति किस एक्ट के माध्यम से की गई थी, तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल की जो नियुक्ति की गई थी वो 1784 के पिट्स इंडिया एक्ट के माध्यम से की गई थी, जिसमें राजनीतिक मामले और वाणिज्यिक मामलों का दोनों को अलग-अलग कर दिया गया था।
एक और इसकी महत्वपूर्ण बात ये थी कि इस एक्ट के माध्यम से भारत में दोहरे प्रशासन का, दोहरे प्रशासन का, दोहरे प्रशासन, दोहरे प्रशासन की शुरुआत की थी। ये दोहरा प्रशासन हम आगे पढ़ेंगे, थोड़ा सी टफ लैंग्वेज है। दोहरे प्रशासन की शुरुआत की गई थी। तो मैं, अ, मुख्य, मुख्य जो देखने वाले पॉइंट ये थे सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट में कि राजनीतिक मामले और वाणिज्यिक मामलों का, अ, वाणिज्यिक मामले अलग-अलग कर दिए थे कंपनी के, और बोर्ड ऑफ कंट्रोलर की नियुक्ति कर दी गई थी। जो सामान्यतः बोर्ड ऑफ कंट्रोलर था, लगभग कंपनी के सारे सारे जो प्रशासन रहते थे राजनीतिक वाणिज्यिक मामलों का प्रमुख अधिकारी होता था। और सेकंड बात ये थी कि इसमें दोहरे प्रशासन की शुरुआत की गई थी, जो हमारे सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट की महत्वपूर्ण विशेषता रही थी। तो कुछ अच्छा पाने के लिए कुछ अच्छा पढ़ना पड़ता है, और कुछ अच्छा पढ़ने के लिए कुछ अच्छा पढ़ना और पढ़ाना पड़ता है। देखिए, हम जैसा जानते हैं हमारे भारत में जो प्रशासनिक प्रशासन है, एक अच्छे संविधान या एक अच्छे संविधान निर्माता, संविधान के ज्ञाता, संविधान की समझ जिसमें होती है, या तो एक अच्छे वकील में होती है या एक अच्छे प्रशासनिक अधिकारी में होती है। हम इसी प्रशासनिक अधिकारी की कड़ी में संविधान स्पेशल पढ़ रहे हैं। दोस्तों, आईएएस बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, कुछ सपने हैं लोगों के रहते हैं अधिकारी बनने का। उन अधिकारियों को सपने को साकार करने के लिए मैं और हमारी career vision की टीम ये कोशिश कर रही है कि आपको अच्छे से अच्छा मटेरियल उपलब्ध कराया जाए। दोस्तों, सपने जब तक आप नहीं देखोगे उन्हें साकार करने के लिए आप निरंतर प्रयास नहीं करोगे। हम एक दिन वो भी आएगा जब हम आईएएस अधिकारी बनेंगे, तो आप सबकी और मेरी शुभकामना आपके साथ हैं, एक ना एक दिन हम वो भी प्राप्त कर लेंगे। इसी कड़ी में मैं, मैंने आपको दो से तीन एक्ट पढ़ा दिए हैं। अब मैं आपको सीधे एक्ट पे ले चलता हूँ। अब मैं आपको एक नेक्स्ट एक्ट पे चलने, चल, लेके चल रहा हूँ। मैं आपको पढ़ा रहा हूँ सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर अधिनियम। सत्रह सौ तिरानवे का जो चार्टर अधिनियम था वो एक महत्वपूर्ण नियमों में से एक था, और इस नियम की एक महत्वपूर्ण भूमिका ये रही थी कि जो कंपनी के प्रशासनिक अधिकारी थे या जो भी हमारे कंट्रोलर थे या जो भी हमारे मुख्य मुख्य कर, कर, कार्यकर्ता थे, उनका जो वेतन था, उनका जो वेतन था, अब आप देखिए ज़रा, उनको जो वेतन देना था वो इस वाले एक्ट में क्या कर दिया कि जो भारत का राजस्व था, भारत का राजस्व मतलब जो था कि भारत में जो, आ, राजस्व हुआ करता था, राजस्व, राजस्व, उससे इन कर्मचारियों को वेतन देने की घोषणा की ब्रिटिश संसद ने कि देखिए प्रशासन तो हम लोग कर रहे हैं, बट हमारे जो प्रशासन के कर्मचारी हैं, कार्यकर्ता हैं, उनका जो वेतन है आप अपने राजस्व देना। ये थोड़ा सा हमारे भारत के लिए बड़ा डिफरेंट था कि देखो, एक तो आप उपनिवेश हो, ऊपर से आप कर्मचारियों का वेतन भी भारत से ही दे रहे थे। कुल मिलाकर जब 1773 से 1947 के बीच का हम भारतीय संविधान का इतिहास पढ़ते हैं तो ये बात निकल के आती है कि ब्रिटिश संसद का यहाँ पे केवल और केवल उद्देश्य भारत से ज़्यादा से ज़्यादा रुपया कमाना था, भारत की संसद से या भारत की भौगोलिक आर्थिक व्यवस्था से। यही उद्देश्य था कि भारत से ज़्यादा से ज़्यादा पैसा निकाला जाए भारत की भूमि से, भारत के लोगों से। यही कारण रहा कि जितनी भी प्रेसिडेंसियाँ या जितने भी गवर्नर जनरल रहे वो धीरे-धीरे भारत में अपना, अपना पैर जमाते गए और भारत को अपना एक गुलाम या अपना औपनिवेश बनाते गए। ऐसा उनका मानना नहीं रहा था। जब सत्रहवीं शताब्दी में अंग्रेज़ भारत में एंटर हुए थे तो केवल और केवल इस उद्देश्य के कारण वो भारत आए हुए थे कि उनको एक अच्छा व्यापार करना था। चूँकि साउथ या हम कहें कि जो यूरोप के जो देश हैं, यूरोप की जो कंट्रियां हैं, वहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में शीत ऋतु होती है, लगभग बारह महीने वहाँ ठंड पाई जाती है। तो भारत में दरअसल होता क्या था, भारत में कुछ भौगोलिक स्थितियाँ इतनी अच्छी थीं कि यहाँ पर मैं जैसे बोलूँ चाय है या तंबाकू है या मैं आपको बोलूँ मसाले हैं, इनका व्यापार या इनके लिए जो खेती थी वो बहुत अनुकूल थी। चूँकि हम लोग आजकल देखते हैं कि सबसे ज़्यादा हम लोग चाय का यूज़ करते हैं डेली लाइफ में, चाय का यूज़ करते हैं, तंबाकू का यूज़ करते हैं, मसालों का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो बहुत ज़्यादा हमारे भारत से चाय मसालों का आयात होता था और एक बहुत अधिक मात्रा में यूरोप में भेजा जाता था और कंपनी उस मसालों, उस तंबाकू, उस चाय से इतना अधिक मात्रा में धन प्राप्त करती थी, आप सोच भी नहीं सकते हैं। और ये कड़ी निरंतर चलती रही और दिन प्रतिदिन British, British East India Company, British संसद भारत पे अपनी मजबूत पकड़ बना दी गई और भारत को उपनिवेश बना दी गई। तो आज मेरा लेक्चर यहाँ पे ख़त्म होता है। मैं अगले लेक्चर में आपसे फिर से मिलूँगा नए एक्टों के साथ। 1773 से लेकर 1947 के बीच की राज्य व्यवस्था का हम इतिहास पढ़ रहे हैं। मैंने इसी कड़ी में आपको 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, सत्रह सौ क्या चार्टर एक्ट ऑफ सेटलमेंट, फिर मैंने चार्टर अधिनियम और कुछ अधिनियम मैंने आपको पढ़ा दिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो।